नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? हम पढ़ रहे थे balramkatha और अभी तक हम छह अध्याय पढ़ चुके हैं। छह अध्याय की कहानी अभी तक हमने सुनी। शूर्पणखा जो कि रावण की बहन है, वो राम से विवाह करना चाहती है। राम मना कर देते हैं तो वो लक्ष्मण के पास भी जाती है। लक्ष्मण से विवाह का प्रस्ताव रखती है, लेकिन लक्ष्मण भी मना कर देते हैं। फिर शूर्पणखा को लगता है कि सीता की वजह से ये दोनों मना कर रहे हैं, इसीलिए वो सीता पर आक्रमण करने के बारे में सोचती है, लेकिन उससे पहले ही लक्ष्मण उसके कान और नाक काट देता है। वो इसका बदला लेने के लिए खर और दूषण के पास जाती है। खर और दूषण अपनी सेना के साथ आक्रमण करते हैं, लेकिन राम और लक्ष्मण उनका वध कर देते हैं। उसके बाद वह रावण के पास जाती है और रावण को अपने बारे में सारी बातें बताती है, लेकिन साथ ही उसको भड़काती है कि तुम्हें वहाँ जाना चाहिए और सीता जो कि बहुत ही सुंदर स्त्री है वो तुम अपने लिए लेकर आ सकते हो। शूर्पणखा की बातें सुनकर रावण सीता का अपहरण करने का मन बना लेता है। वह मारीच की सहायता लेता है और मारीच को धमकाता है कि अगर तुम मेरा साथ नहीं दोगे तो तुम मेरे हाथों से मारे जाओगे। मारीच डरकर उसका साथ देने के लिए तैयार हो जाता है और एक सुंदर से सोने के हिरण का रूप धारण कर लेता है और सीता की कुटिया के आसपास मंडराता है। सीता उसको देखती है और उसको पाने की इच्छा रखती है। राम पहले तो उनको समझाते हैं, लेकिन वो नहीं समझती तो मन ही मन सोचते हैं, इतने सालों तक वो मेरे साथ रही, किसी भी चीज़ की इच्छा उसने नहीं की, तो क्यों ना मैं इसकी इस छोटी सी इच्छा को पूरा कर दूं। आइए आगे देखते हैं सीता के साथ क्या होता है। क्या राम सोने के मृग को पकड़ पाते हैं और क्या रावण सीता का अपहरण कर पाते हैं? इन सभी सवालों के जवाब हमें मिलने वाले हैं अध्याय सात में, स्वर्ण मृग की लालसा। जैसे ही राम स्वर्ण मृग को पकड़ने के लिए निकले, सोने का हिरण बना हुआ राक्षस मारीच इधर उधर दौड़ने लगा। राम उसे पकड़ने का प्रयास करते तो वह कुलाचे भरता हुआ दूर चला जाता और फिर रुककर राम की ओर अपनी बड़ी बड़ी आंखों से ताकने लगता, मानो उनसे कह रहा हो, आओ पकड़ो अगर पकड़ सको तो। इसी तरह की लुक्का छिपी करते हुए वह राम को बहुत दूर ले गया। राम कुटिया से बहुत दूर आ गए थे, परंतु हिरण अभी भी पकड़ से बाहर था। राम को लगा कि वह हिरण घने वन में गायब न हो जाए। उन्होंने हिरण को जीवित पकड़ने का विचार छोड़कर उसे मारने के लिए धनुष पर अपना बाण चढ़ाया और निशाना साध कर छोड़ दिया। बाण लगते ही वह स्वर्ण मृग भूमि पर गिर गया। जमीन पर गिरते ही राक्षस मारीच अपने वास्तविक स्वरूप में आ गया था। वह राम के बाण से घायल था और पीड़ा से छटपटा रहा था, परंतु उसका काम अभी पूरा कहाँ हुआ था। मरने से पहले उसने अपनी अंतिम चाल चली। उसने राम के स्वर में बहुत ऊंचे स्वर में पुकारा, हा लक्ष्मण, हा सीते, स्वर में इतनी कातरता और पीड़ा थी कि लगता था कि स्वयं राम ही घायल हुए हैं। राम को ये षड्यंत्र तुरंत समझ में आ गया। जिसकी आशंका थी वही हुआ। वह आशंकित हृदय से तेजी से कुटिया की ओर लौटे। वे लगभग दौड़ रहे थे और शीघ्र अति शीघ्र वे कुटिया तक पहुंचना चाहते थे। उधर ये आवाज सीता और लक्ष्मण ने भी सुनी। हूबहू राम का स्वर। लक्ष्मण भी समझ गए कि ये राक्षसी माया है। राम किसी भी स्थिति में हो, उनका स्वर इतना दयनीय और करुण तो हो ही नहीं सकता। वे और अधिक चौकन्ने हो गए। उन्हें राम के आदेश का स्मरण हो आया। सीता की रक्षा करनी है। इस मायावी स्वर से उनके मन में ये आशंका और प्रबल हो गई कि संकट कहीं आसपास ही है। लक्ष्मण ने धनुष को कसकर अपने हाथ में पकड़ लिया और सजगता के साथ राम के लौटने की प्रतीक्षा करने लगे। सीता ने जब ये आवाज़ सुनी तो वे चिंतित हो गई। उन्हें लगा कि राम पर कोई संकट आन पड़ा है। उन्होंने कुटिया के बाहर खड़े लक्ष्मण से कहा, लक्ष्मण, तुम्हारे भ्राता संकट में हैं। अभी मैंने उनकी आवाज़ सुनी है। वे बड़े करुण स्वर में तुम्हें और मुझे पुकार रहे थे। लक्ष्मण ने कहा, माता, आप निश्चिंत रहें, राम पर कोई संकट नहीं आ सकता। ये स्वर उनका नहीं था, ये राक्षसी माया है। आप परेशान न हो, भैया अभी आते ही होंगे। सीता बेचैन हो गई थी। उन्हें लक्ष्मण की बात पर विश्वास नहीं हुआ। ऐसा कैसे हो सकता है? आवाज़ तो बिल्कुल राम की ही थी। संदेह की कोई गुंजाइश ही नहीं। लक्ष्मण को उनकी सहायता के लिए जाना चाहिए। रावण पास में ही एक वृक्ष की ओट से ये सब देख रहा था। वह चाहता था कि लक्ष्मण जल्दी से वहां से जाए और वह सीता का अपहरण कर सके। अब तक तो उसकी योजना ठीक से काम कर ही रही थी। मारीच ने अपना काम कर दिया था। अब किसी तरह लक्ष्मण निकले तो वे सीता को रथ में बिठाकर लंका ले जाए। उसे अकंपन के शब्द याद थे कि सीता के बिछुड़ते ही राम निष्प्राण हो जाएंगे, सीता के बिछुड़ते ही राम दुखी होकर प्राण त्याग देंगे। राम के बिना लक्ष्मण भी क्या करेगा? शूर्पणखा का बदला भी पूरा हो जाएगा। सीता अत्यंत विचलित हो गई। उन्होंने लक्ष्मण से फिर कहा, लक्ष्मण, तुम तुरंत उस दिशा में जाओ जहां से तुम्हारे भैया की आवाज़ आई है। ये उनका ही स्वर था। वे तुम्हें सहायता के लिए पुकार रहे थे। तुम इतने निश्चिंत कैसे हो सकते हो? माता, भैया पर संकट आ ही नहीं सकता। उनका अहित करने की शक्ति किसी में नहीं है। ये स्वर किसी मायावी राक्षस का था। मुझे इसमें कोई संदेह नहीं है। संकट है अवश्य, परंतु वह कहीं दूर नहीं, बल्कि आसपास ही है। आप मुझ पर विश्वास करें। भैया मुझे यहाँ आपकी सुरक्षा के लिए छोड़कर गए हैं। मैं आपको अकेला छोड़कर कैसे जा सकता हूँ? राक्षस यही चाहते हैं कि मैं यहाँ से चला जाऊँ और आप अकेली रह जाएं।
सीता इतनी व्यथित थी कि उन्हें लक्ष्मण की कही बातों पर विश्वास ही नहीं हो रहा था। उन्हें लक्ष्मण पर क्रोध भी आ रहा था। राम इतने कातर स्वर में पुकारे और लक्ष्मण पर उसका कोई भी प्रभाव न हो। सीता को इस पर आश्चर्य हो रहा था। उन्हें बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि वे स्वर सुनकर भी लक्ष्मण इतने शांत कैसे रह सकते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि स्वयं लक्ष्मण भी राम का अहित चाहते हों। वे सोचते हों कि राम न रहे तो भरत के साथ मिलकर वे अयोध्या पर निष्कंटक राज्य करेंगे। निश्चय ही लक्ष्मण भरत के गुप्तचर हैं, तभी तो राम पर आए इस संकट में इतने तटस्थ दिखाई दे रहे हैं। सीता ने क्रोध में आकर यही सब लक्ष्मण से कह दिया। सीता के मुंह से ये सब सुनकर लक्ष्मण को बहुत पीड़ा हुई। वे सीता की स्थिति को समझ रहे थे। उन्होंने सीता को फिर से समझाने का प्रयास करते हुए कहा, माता, शूर्पणखा का अपमान होने के बाद से ही राक्षस हमसे बदला लेने का प्रयास कर रहे हैं। खरदूषण का आक्रमण आपने देखा ही है। राम का जो स्वर आपने सुना है वह भी इसी कुचक्र का हिस्सा है। खरदूषण की मृत्यु होने के बाद वे सीधे सीधे युद्ध करने से घबराते हैं, इसीलिए वे माया का सहारा ले रहे हैं। आप उनके कुचक्र में न फंसें। भैया सुरक्षित हैं और शीघ्र ही आते होंगे। आप मेरी बात पर विश्वास करें। सीता को लक्ष्मण की किसी बात पर विश्वास नहीं हो रहा था। वे रोने लगी। उन्होंने कहा, लक्ष्मण, तुम मेरी सुरक्षा के लिए यहाँ खड़े हो, परंतु मैं तो राम के बिना जीवित नहीं रहूंगी। फिर तुम किसकी सुरक्षा करोगे? मैं अपने प्राण दे दूंगी। यदि तुम वास्तव में मेरी सुरक्षा करना चाहते हो तो जाओ और उन्हें लेकर आओ। लक्ष्मण विवश थे। उन्होंने आज तक जो नहीं किया वे अब करने जा रहे थे। राम की आज्ञा का उल्लंघन। कटु वचन तो वे सहन कर सकते थे, परंतु सीता की आत्मघात की धमकी सुनकर उन्हें कुटिया छोड़कर जाना ही पड़ा। जाने से पहले उन्होंने सीता को समझाते हुए कहा, ठीक है माता, मैं आपकी आज्ञा मानकर राम को लेने के लिए जाता हूँ। समीप ही राक्षसों के होने की आशंका भी है, आप सावधान रहे। लक्ष्मण ने जाने से पहले सीता के चारों ओर एक लक्ष्मण रेखा का दायरा खींच दिया और कहा, माता, आप इसके अंदर ही रहना, चाहे कुछ भी हो जाए आप इस लक्ष्मण रेखा को पार नहीं करना। रावण छिपा हुआ ये सब देख रहा था। वह तो लक्ष्मण के जाने की प्रतीक्षा ही कर रहा था। लक्ष्मण के जाते ही रावण कुटिया के समीप पहुंच गया। उसका वेश किसी तपस्वी जैसा था। उसने भगवा वस्त्र धारण किया हुआ था, सिर पर जटाजूट और हाथ में कमंडल। सीता को लक्ष्मण की बात याद थी कि आसपास राक्षस हो सकते हैं। एक तपस्वी को अपनी कुटिया के पास देखकर वह कुछ आश्वस्त हुई। उन्होंने तपस्वी को प्रणाम किया और उसका स्वागत किया। रावण ने सीता के शील की, उसके संस्कारों की, उसके सौंदर्य की प्रशंसा की। रावण की बातें सुनकर सीता के मन में संदेह हुआ।
रावण के प्रशंसा भरे शब्दों ने उन्हें आशंकित कर दिया। उन्होंने पूछा, तपस्वी, तुम कौन हो? अपना परिचय दो। रावण ने कहा, हे सुंदरी, मैं राक्षसों का राजा हूँ। मेरा नाम रावण है। मेरा नाम सुनते ही लोग भयभीत होकर कांपने लगते हैं। मैंने तुम्हारे सौंदर्य के बारे में सुना है और इसीलिए मैं स्वयं चलकर तुम्हारे पास आया हूँ। तुम्हारा स्थान यहाँ इन वनवासियों के बीच नहीं, बल्कि मेरी स्वर्ण नगरी लंका में है। तुम मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें लंका की रानी बनाऊंगा। सीता को अब लक्ष्मण की बात समझ में आई। उन्होंने क्रोध में भरकर रावण से कहा, मूर्ख रावण, मैं अयोध्यापति राम की पत्नी हूँ। तुम्हें उनके बल का अनुमान नहीं है। उन्होंने अनेक राक्षसों का संहार किया है और यदि तुम यहाँ से नहीं गए तो तुम्हारी मृत्यु भी उनके हाथों ही निश्चित है। मैं प्राण दे सकती हूँ, परंतु तुम्हारे साथ जाने का विचार भी नहीं कर सकती। यदि अपना भला चाहते हो तो तुरंत यहाँ से चले जाओ, अपने विनाश को आमंत्रित मत करो। रावण पर सीता की किसी बात का कोई प्रभाव नहीं हुआ। उसने बलपूर्वक सीता को उठाकर अपने रथ में बिठा लिया। सीता ने बहुत प्रयास किया, बहुत छटपटाई, परंतु रावण के चंगुल से छूट पाना संभव नहीं था। वे जोर जोर से विलाप करने लगी, हे लक्ष्मण, हे राम, मेरी रक्षा करो, ये रावण मुझे ले जा रहा है, बचाओ बचाओ। परंतु राम और लक्ष्मण तक सीता का स्वर नहीं पहुंच पा रहा था। रावण रथ को आकाश मार्ग से लंका की ओर ले चला। सीता विलाप करती जा रही थी। उन्हें जो भी दिख रहा था उससे ही वे रोते रोते कह रही थी कि वे राम को बता दे कि ये दुष्ट राक्षस उन्हें ले जा रहा है। नदियाँ, पर्वत, वृक्ष, पशु पक्षी सब सुन रहे थे। सीता के रोने का स्वर जटायु ने भी सुना। उसने तुरंत पहचान लिया कि ये तो सीता माता है जिसे रावण लिए जा रहा है। उसने पूरी शक्ति से रावण पर आक्रमण किया। इस विशालकाय पक्षी का हमला इतना जोरदार था कि रावण का रथ टूट गया। स्वयं रावण भी घायल हो गया। जटायु अपनी चोंच और पंजों से रावण पर बार बार प्रहार कर रहा था। रावण ने अपनी तलवार निकाल ली और जटायु पर वार किया। उसके दोनों पंख काट दिए। वह घायल होकर भूमि पर गिर पड़ा। रावण का रथ नष्ट हो चुका था। उसने सीता को अपनी भुजाओं से पकड़ा और अपनी मायावी शक्ति से उड़ चला। वह दक्षिण दिशा की ओर उड़ता हुआ जा रहा था, जहां उसकी राजधानी थी लंका। जटायु के गिरने के बाद सीता के मन में अब निराशा छाने लगी थी। उन्हें लगने लगा था कि अब उनकी सहायता कोई नहीं कर सकता। एक ही आशा थी कि किसी प्रकार राम को ये पता चल जाए कि वह कहाँ है और किस दिशा की ओर गई है। ये सोचकर सीता ने अपने आभूषण आदि एक एक करके नीचे गिराने आरंभ कर दी। वह सोच रही थी कि राम उन्हें ढूंढते हुए अब इस ओर आएंगे तो इन आभूषणों से मेरे बारे में कुछ अनुमान लगा सकेंगे।
रावण ने भी सीता को आभूषण फेंकते हुए देखा, परंतु उसने सोचा कि वह दुख के कारण ऐसा कर रही है। उसे इससे कोई भय की बात नहीं लगी और उसने सीता को रोका भी नहीं। वह सीता को लेकर लंका में पहुंच गया। वह चाहता था कि सीता उसका वैभव देखकर उससे प्रभावित हो जाए, इसीलिए वह उसे अपने अंतःपुर में ले गया। सीता पर उसकी सोने की लंका, उसके वैभव का बिल्कुल भी प्रभाव नहीं पड़ा। रावण ने सीता को वहां पर छोड़ा और कुछ राक्षसियों को सीता की देखभाल और निगरानी का आदेश देकर बाहर की ओर जाने लगा। जाते जाते उसने सीता से एक बार फिर से कहा, सुंदरी, तुम्हारे पास लौटने की कोई संभावना नहीं है। यदि तुम मेरी रानी बनकर रहोगी तो लंका का ये समस्त ऐश्वर्य तुम्हारा है, परंतु यदि तुम ऐसा नहीं करोगी तो जीवन भर शोक के समुद्र में डूबती उतरती रहोगी। तुम इन दोनों स्थितियों में से किसका वर्ण करना चाहती हो? ये निर्णय करने के लिए मैं तुम्हें एक वर्ष का समय देता हूँ। सीता राम की वीरता की प्रशंसा कर रही थी। वह रावण को सावधान कर रही थी कि वह राम को चुनौती न दे, अन्यथा उसका और उसकी लंका का संपूर्ण विनाश निश्चित है। रावण की शक्ति, उसके वैभव और उसकी सोने की नगरी को वह बार बार धिक्कार रही थी। सीता ने रावण से कहा, अरे दुष्ट, तुझे राम की शक्ति का भान नहीं है। उनकी शक्ति का लोहा तो देवता तक मानते हैं। उनके सामने तेरा अस्तित्व कुछ भी नहीं है। वे चाहें तो तू उनके सामने क्षण भर भी नहीं टिक सकता। खर और दूषण को सेना के साथ नष्ट करने में उन्हें कोई विशेष प्रयास नहीं करना पड़ा था। तेरा ये समस्त वैभव और ये सोने की लंका मेरे लिए राख की एक ढेरी से अधिक महत्व नहीं रखती। राम के बारे में ये सब सुनकर रावण के मन में भी आशंका हुई। उसे लगा कि राम और लक्ष्मण अद्भुत वीर तो हैं, तभी तो उन्होंने खर और दूषण को और उनकी पूरी सेना को मार डाला। अकंपन ने भी तो यही बताया था। रावण ने अपने चुने हुए आठ राक्षसों को पंचवटी जाने की आज्ञा देते हुए कहा, तुम दोनों पंचवटी जाओ, राम और लक्ष्मण पर नजर रखो। उनकी गतिविधियों की पल पल की पूरी जानकारी मुझे मिलनी चाहिए। दोनों पर नजर रखने के साथ साथ जब भी मौका मिले दोनों को मार डालो। सीता के विरोध को देखते हुए रावण को लगा कि उन्हें अंतःपुर में रखना उचित नहीं होगा। उसने रावण को अपनी एक निजी वाटिका में रखने का निश्चय किया। इसका नाम अशोक वाटिका था और वह अनेक प्रकार की वनस्पतियों से युक्त एक सुंदर वाटिका थी, जिसमें अशोक के वृक्षों की अधिकता थी। वहाँ सीता के रहने का प्रबंध करके उनसे राक्षस राक्षसियों को उनकी सुरक्षा के लिए नियुक्त कर दिया। रावण की स्पष्ट आज्ञा थी कि सीता को किसी भी प्रकार का शारीरिक कष्ट नहीं होना चाहिए। मानसिक क्लेश जितना पहुंचा सकते हो पहुंचाओ, जितना अपमानित कर सकते हो करो, डरा सकते हो डराओ, वह सब करो, परंतु कोई सीता को हाथ न लगाए। रावण ने पूरा प्रयास किया, परंतु सीता का मन नहीं बदला। सीता दुखी होकर अपना समय बिताने लगी। वह दिन रात राम का स्मरण करती रहती थी और दुखी होकर विलाप करती रहती थी। सोने के हिरण की लालसा ने उन्हें कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया था। कभी तो राम को मेरे बारे में पता चल ही जाएगा।
कभी तो राम आएंगे, कभी तो मेरे दुख के दिन पूरे हो जाएंगे। इसी आशा और विश्वास के साथ सीता वहाँ पर समय काटने लगी और यहाँ पर यह अध्याय समाप्त हो जाता है। पूरे अध्याय को पढ़ने के बाद आइए जांच लेते हैं आपने कितने ध्यान से कहानी को सुना है। आपसे कुछ सवाल पूछे जा रहे हैं, इन सवालों को ध्यान से सुनिए और इनके उत्तर मेरे साथ अवश्य साझा कीजिए। राम को राक्षसों का षड्यंत्र कब समझ में आया? राम की आज्ञा का उल्लंघन करते हुए लक्ष्मण ने सीता को अकेला क्यों छोड़ा? रावण के चंगुल से सीता को बचाने का प्रयास किसने किया? विलाप करती हुई सीता अपने आभूषण नीचे क्यों गिराने लगी? रावण ने सीता को अंतःपुर में न रखकर कहाँ पर रखा? इन सभी सवालों को ध्यान से सुनिए और इनके उत्तर हमारे साथ अवश्य साझा कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। आगे अध्याय में हम जानेंगे सीता की खोज के लिए राम और लक्ष्मण क्या करते हैं, कहाँ से उनको सहायता मिलती है। अगला अध्याय हमारा होगा सीता की खोज। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले अध्याय के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और खुश होकर पढ़ते रहिए। meribhashahindibhasha परिवार के साथ जुड़ने के लिए आप सभी प्यारे बच्चों का धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद।